हेलो गाइज वेल्कम टू आर चानल और आज हम लेके हैं सुरा रह्मान विद उर्दू ट्रांसलेशन और विजुल इफेक्स का रियाक्षिन यह वीडियो जो है यह वीडियो अभी हमने रीशन में देखी थी सुरा मुल्क वीडियो के अंदर इस तरीके से बताया गया था नॉन बिलिवर्स के लिए एंट चीजे सुनाई गई थी तो वह टच कर गई थी एंट साथ में सुरा क्यामा भी देखी हुई है स एक गई आतुया क्यों गई ठीजे अ क्यों है ह leaning आयते हैं वुएय। क läuft को सुनने में जाया है के वीडियो एक means थी फील होता है आच सात में समझ जाती है गढ़ हुझे नपर इस पाना api पता नहीं है अब देखेंगे सुरह रह्मान में क्या लिखा हुआ है और बहुत जादा लोग कह रहे थे हैं आपको जुरूर सुननी चाहिए और जो हम लोग ने सुरह मुल्क सुननी वह बहुत जादा रची थे और यह भी भी बोला था कि आप अच्छे इंसान बन अच्छे काम करो लेकि सुरह रह्मान में क्या होने वाला है तो आप भी देखो हम भी देखते हैं लेट स्टाइए बिस्मिल्लाह रर्रह्मान रर्रहीम अलाह के नाम से जो बड़ा बहर्बान नहायत रह्माला है सूरत अर्रह्मान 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 अल्मल्कुर्ण उसी ने गुर्ण की तालीम दी खलक अलिंसान उसी ने इंसान को पैदा किया उसी ने इंसान को बोलना सिखाया सूरज और चांड एक हिसाब मुकरर से चल रहे हैं और सितारे और दरख सजदा कर रहे हैं और उसी ने आस्मान को बलंग किया और तराजु काइम की इसलिए के मीजान से तोलने में हद से तजावज न करो और इंसाफ के साथ ठीक ठीक तोलो और तोल में कमी न करो और अर्द वड़ा हा लिवाल बैलेंट रहने को के हैं और उसी ने खलकत के लिए जमीन बिचाई पीहा फाकिहत वन्नखल दात अलएक्मान उसमें हर तरह के फल और खजूर के दरख्त हैं जिनके खोशे घुलाफ में लिप्टे हुए होते हैं और उसमें भूसे वाला अनाज है और खुश्बूदार फूल है तो ऐ जिन्नो इंस तुम अपने परवड़दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओगे वाँ के हर चीज उसके बनाई हुए है उसी ने इनसान को ठेकरे की तरह खंखनाती मट्टी से बनाया मिट्टी से बनाया और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया तो तुम अपने परवड़दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओगे रबूलमश्रिकाईन वरबूलमगरिबैन वही दोनों मश्रिक और दोनों मगरिब का मालिक है तो तुम अपने परवड़दिगार के किन किन अजायबे कुद्रत को जुटलाओगे बारवड सिंबलिर क्वेशन है उसी ने दो समंदर जारी किये जो आपस में मिलते है दोनों में एक परदा है कि वो उससे तजावज नहीं कर सकते तो तुम अपने परवड़दिगार की खुद्रत के किन किन करिश्मों को जुटलाओगे नहीं समंदरों से मोती और सीप निकलते है तो ऐ जिन्नों इंस तुम अपने रब की खुद्रत के किन किन कमालाओगे और ये जहाज भी उसी के हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह उंचे उठे हुए है तो ऐ जिन्नों इंस तुम अपने रब के किन किन इहसानात को जुटलाओगे जमीन पर हर चीज फना होने वाली है और सिर्फ आपके परवर्दिगार की बाबरकत और करीम जात बाकी रहने वाली है तो ऐ जिन्नों इंस तुम अपने रब के किन किन कमालात को जुटलाओगे ये सारे उन लोगों के लिए जो क्वेशन करते हैं न सवाल करते हैं ये उन जाथ मुस्लिम भी जो सवाल करते हैं आसमानों और जमीन में जितनी भी मखलुकात हैं सब उसी से अपनी हाजते माग रही हैं और हर आन उसकी एक नई शान है पस ऐ जिन्नों इन्स तुम अपने रब की किन किन सिफात को जुटलाओगे ए जिन्नों इन्स हम अन करीब तुम से बास पुर्स करने के लिए मतवज्य होते हैं तो तुम अपने रब की कौन कौन सी कुद्रत को जुटलाओगे या मशर जिन्न वल इन्स इन इस्ताइटम अन तन्फुदू मिन अकटार स्समावात वल अर्द फन्फुदू ए गिरोह जिन्नों इन्स अगर तुम आसमान और जमीन की सरादों से निकल सकते हो तो निकल कर देखो तुम नहीं निकल सकते बजुद बड़े जोर के जिन्नों में इन्सानों को कह रहे हैं कि जिन्नों को कह रहे हैं यह चीज़ समझ यह तो तुम अपने रब की किन किन कुद्रतों को छुटलाओगे यूपसल अलयकुमा शुआगु मिन नार वनुहासु फला तंतसिरान तुम पर आपके शोले और दुआ छोड़ दिया जाएगा तो फिर तुम मकाबला नकर सकोगे तो तुम अपने परवर्दिगार की किन किन खुद्रतों को जुटलाओंगी फिर जब आस्मान फटकर सुर्ख हो जाएगा जैसे सुर्ख चम्रा तो ऐ जिन्नों इन्स तुम अपने रब की किन किन खुद्रतों को जुटलाओंगी एक बहुत पोईटिंग वे में लिखा हुआ है पुरा उस रोज ना तो किसी इन्सान से उसके गुनाहों के बारे में पूछने की जरूरत होगी और ना किसी जिन से तो तुम अपने परवर्दिगार की किन किन शानों को जुटलाओंगी उस रोज गुनाहगार अपने चेहरों ही से पहचान लिये जाएंगे और पेशानी की बालों और पाउं से पकड़ कर घसीटे जाएंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की किन किन खुद्रतों को जुटलाओंगी यही वो जहन्नम है जिसे गुनाहगार लोग जुटलाते थे और वो दोजख और खौलते हुए गर्म पानी के दर्मयान गर्दिश करेंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की किन किन खुद्रतों को जुटलाओंगे बहुत ज्यादा पोएटिक है और जो शखस अपने परवर्दिगार के सामने खड़े होने से डरा उसके लिए दो बाग है तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे दवाता अफनान इन दोनो बागों में हरी भरी डालियों से भरपूर शाखे हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे इन दोनो बागों में दो चश्मे बह रहे हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे इन दोनो बागों में हर फल की दो किसमे हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे अहल जननत ऐसे बिचोनों पर जिनके अस्तर दवीज रेश्म के हैं तक्या लगाए हुए होंगे और दोनो बागों की डालियां फलों से जुकी जा रही होंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे उन में नीची निगाहों वाली खवातीन हैं जिनको एहल जन्नस से पहले न किसी इंसान ने हाथ लगाया होगा और न किसी जिन ने तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे वो इस तरह होंगी जिस तरह हीरे और मोती तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे नेकी का बदला नेकी के सिवा कुछ नहीं है तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे और इन बागों के इलावा दो बाग और हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे दोनो बागों में दो चश्मे उबल लहे हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे फीहिमा फाकिहतु वनखलु वरुमान उन में बकसरत फल और खजुरें और अनार हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे फीहिन खेरातु हिसान उन में नेक सीरत और खुबसूरत हुरे हैं तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे लम यतमिथहन इनसं कबलहुम वला जान उनको एहल जन्नस से पहले ना किसी इनसान ने हाथ लगाया होगा और ना किसी जिनने तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे अहल जन्नत सब्सकालीनों और नफीस मस्नदों पर तक्या लगाए बैठे होंगे तो तुम अपने परवर्दिगार की कौन कौन सी निमत को जुटलाओंगे तबारक असम रबिक दिल जलाल वाल इक्राम ए मुहम्मद अपके परवर्दिगार जो साहिब जलाल और अजमत वाले हैं उनका नाम बड़ा बावर्कत है आपने देखा होगा कि हम इन वीडियो में ज्यादा बहुत नहीं पाते हैं आप बहुते नहीं है क्योंकि यह वीडियो स्पीछलेस कर देती हैं इस तरीके से इसमें पीछे चल रहा हुता है जब वह रिसाइट कर रहे होता है वह सुनना बहुत पीसफुल लगता है एंड इसके बात जब explanation आता है तो वो तो ध्यान से सुननी होती है कि उसमें वो क्या कह रहे हैं और क्या बताना चाहरे है तो यह बहुत ही जादा पीश लगता है सुनके इसके अंदर जो देखा जाना इन्होंने यही बता है जो भी लोग बिलीव नहीं करते हैं जो इन्होंने किया है जो अल्ला की बनाईवी चीज की बिलीव नहीं करते हैं तो वह बता रहते हैं जासे बाता हैं वीडियो थे खाई करें कई झांड़ोड़ मॉम्मद अली मिर्जा जी की अमने वह देखिए वे किंग्डम अफ आफ उसमें देख एक हम चीजे लिए आफ यह हैं वे विए में बैड आफ खाल गशाक एंगे हैं इतना डीटेल में अचाए बूख एक हैं सुरह रामान में पुझा वाई सन्ने को मिल्ड़ा थै यह देख रहे हो जो बाद मिलें जो पहले हैं बनाई गई है तो तुम इस पर कैसे बिलीव नहीं कर तो मुझे बहुत अच्छा लागा सकता है इसमें वस यही था कि पहले तो इस चीजे बताए कि जो पहले समंदर की बात करेगी कि जो दो समंदर मिलते हैं वह भी मैंने बनाए है ठीक है फिर उसके बाद उन्होंने चीजे बोली है कि जो भी चीजे है इस अधरती पे जो मतलब बहुत ऐसी है कि कोशन उच जाता है कि मतलब बहुत ऐसी चीजे है कि जिससे यह सवाल उड़ाता है कि इंसान कि इंसान नहीं यह बना सकता है तो फिर भी तुम्हेर कोशिश करी समझाने के लिए इसा बनाई है तो यह बना है. यह बहुत लेकिन तुम अब भी नहीं बानती होता है कि मैंने माली है तुम्हारे साथ ही यह चीज़ होने वाली है तुम्हारे बालों को खींचा जाएगा, तुम्हें बालों से खींचा जाएगा, लग यही बोला है कि जो इंसान भगवान को नहीं मानता है, उसके साथ बहुत जादा बुरा होगा, फिर उसको बहुत चीज़े पेस करनी पड़ेगी, तो सीरिसली बहुत जादा अच्छा थ बालों से शैूर मुलक आए, विड़ मेरे उसके सार नहीं नहीं बूसित in हैक संहें मैरे साथ मुझा सुना मेरे चाओ करो तो मुझे करो और आखि का एख़ एपोक्त की मैरे पुझा करोरा हे उसा थना है, तो जयां नहीं आता है, तो प्ल स्ट्राइब दीजे बाइ